हाय गाइस, मैं हूं मोहम्मद नसीम कस्सार और आप देख रहे हैं smart mind youtube channel. इससे पहले वीडियो में मैंने आपको jQuery के CSS फंक्शन के बारे में बताया था और आज हम बात करने वाले हैं hasclass function के बारे में। Determine whether any of the matches element are assign the given class. देखिए, हम क्या करते हैं, जब हम कोई वेबसाइट या कोई वेब पेज डिज़ाइन कर रहे हों तो बहुत सी क्लास को हम अपने वेब पेज में इंक्लूड करते हैं। यदि आप कुछ इस तरह का एक प्रोग्राम बना रहे हैं जिसमें आपको ये पता करना होता है कि क्या मैंने पहले से किसी एलिमेंट को कोई क्लास दी हुई है या नहीं दी हुई है, तो इसका पता करने के लिए आप hasclass function का यूज़ कर सकते हैं। केवल ये जो फंक्शन है ये ट्रू एंड फॉल्स रिटर्न करता है, ये पता करने के लिए कि सिलेक्टेड एलिमेंट को हमने कोई क्लास असाइन कर रखी है या नहीं कर रखी है। ठीक है, तो सिंपली क्या है, इस फंक्शन का काम है ये पता करना कि किसी एलिमेंट में कोई क्लास हमने दे रखी है या नहीं दे रखी है। तो चलिए कैसे इसका यूज़ करेंगे वो समझ लेते हैं। देखिए, इससे पहले लेक्चर में मैंने CSS फंक्शन के बारे में बताया था। ठीक है, अभी हम बात करने वाले हैं आ, ये hasclass function के बारे में। तो देखिए, अभी मैं क्या करूँगा, hasclass function का कैसे यूज़ करेंगे ध्यान से समझिएगा। देखिए, मैंने यहाँ पे एक पैराग्राफ बनाया हुआ है और पैराग्राफ में मैंने एक क्लास वन के नाम से एक इसको क्लास दी हुई है, लेकिन यहाँ पे मैं इस क्लास को बना भी देता हूँ। ठीक है, डॉट क्लास वन, और क्लास वन में मैं देता हूँ कि इसका जो कलर होगा वो रेड हो जाएगा। ठीक है, सेव करूँगा, पेज को एक बार रिफ्रेश करूँगा। ये देखिएगा आप, पेज को मैंने रिफ्रेश किया तो इसकी जो क्लास है वो क्या है, इस पर अप्लाई हो चुकी है, जो कलर है वो रेड हो चुका है। ठीक है, लेकिन अभी मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं ये पता करना चाहता हूँ कि क्या इस एलिमेंट को मैंने क्लास वन के नाम से जो क्लास है वो दी हुई है या नहीं दी हुई है। तो इसको पता करने के लिए मैंने क्या किया, मैं यहाँ जो ये मैंने बटन बनाया हुआ है, बटन के नाम क्लिक मी के नाम से बटन है एक, इस बटन पर जैसे ही क्लिक होगा तो ये पैराग्राफ को टारगेट करेगा, ये पैराग्राफ टारगेट हुआ। उसके बाद मैं फंक्शन यहाँ पे लगाऊंगा। क्या फंक्शन लगाऊंगा, hasclass, hasclass के नाम से फंक्शन है, और यहाँ पे आपको क्लास का नाम यहाँ पे लिख देना है कि कौन सी क्लास आप पता करना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कि क्लास वन के नाम से क्या इसको क्लास दी गई है। मैं सेव करूँगा। अब देखिए यहाँ पे अगर ये क्लास दी गई है तो एक आपको मैसेज मिलना चाहिए। वो मैसेज आप किसी HTML किसी एलिमेंट या जैसे इनपुट वैल्यू हो गई, सॉरी सॉरी कोई इनपुट फील्ड है उसमें भी ले सकते हैं, या फिर किसी मैसेज को राइट भी कर सकते हैं, या फिर अलर्ट विंडो में भी ले सकते हैं। ठीक है, आपके पास बहुत से तरीके हैं मैसेज का पता करने के लिए। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक अलर्ट विंडो लगाऊंगा। अलर्ट विंडो लगा करके आपको पता चल जाएगा कि वैल्यू ट्रू आ रही है या फिर फॉल्स आ रही है। देखिए, अगर आप इसको किसी अदर तरीके से पता करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको अदर और भी तरीके बता दूंगा कैसे आप किसी वैल्यू का पता कर पाएंगे बिना अलर्ट विंडो के भी। देखिए, उसमें कोई पैराग्राफ की वैल्यू भी हो सकती है, पैराग्राफ मतलब इनर एच टी एम एल की मदद से भी आप प्राप्त कर सकते हैं, या फिर आप किसी इनपुट फील्ड में वैल्यू असाइन कर सकते हैं ट्रू या फॉल्स। ठीक है, अभी देखिए मैं यहाँ पे लिखूंगा अलर्ट। अब देखिए जो ये पी पर मैंने टारगेट किया है और इसको हैज़ क्लास का फंक्शन दिया है, तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक वेरिएबल बनाता हूँ ए, ठीक है, और इस वेरिएबल में मैं यहाँ पर असाइन करूँगा कि अगर पी के पास ये वाली क्लास है तो यहाँ ए में ए में जो स्टोर होगा वो ट्रू होगा, और यदि यहाँ क्लास वन पी एलिमेंट के पास नहीं होगी तो यहाँ ए में जो असाइन होगा वो फॉल्स होगा। तो यहाँ पर मैं अलर्ट में ए को टाइप कर देता हूँ, जो भी ए की वैल्यू होगी वो अलर्ट में शो हो जाएगी। चलिए अब इस पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। मैं इस पेज को रिफ्रेश करता हूँ। अब देखिए जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, ये देखिए जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप देखिए एक आपको वैल्यू मिल रही है ट्रू। ठीक है, ओके करते हैं। अब देखिए इसमें यदि मैं यहाँ ये क्लास का नाम चेंज कर दूँ, जैसे मैं यहाँ क्लास केवल यहाँ पे क्लास दे दूँ, कंट्रोल से सेव करूँगा, पेज को अब रिफ्रेश करूँगा और अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए अब आपको वैल्यू मिलने वाली है यहाँ पे फॉल्स, क्योंकि ये क्लास इस एलिमेंट के पास है ही नहीं। मैंने इस क्लास, इस एलिमेंट को जो क्लास दी है वो क्लास वन के नाम से दी है। तो यदि इस एलिमेंट में कोई क्लास होगी और मैं यहाँ पर उसका नाम लिखूँगा और हैज़ क्लास का फंक्शन लगाऊंगा तो ही ये ट्रू रिटर्न करेगा, वरना यहाँ पर फॉल्स रिटर्न होगा। ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पर वन लिखूंगा, सेव करूंगा, पेज को रिफ्रेश करूंगा और दोबारा से क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, ट्रू, क्योंकि इसके पास ऑलरेडी वो क्लास है जो हम देख रहे हैं। तो हैज़ क्लास की मदद से ये आप आसानी से पता कर सकते हैं कि किसी एलिमेंट के पास कोई क्लास है या नहीं है। ठीक है।